हेलो फ्रेंड्स, मैं रीना स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने YouTube channel to the point में। दोस्तों, इस समय मैं आपके लिए लेके आई हूँ b.a.-3rd year यानी फाइनल ईयर का Home science, जिसमें कि आप देखेंगे प्रसार शिक्षा यानी जो आपका सेकंड पेपर है। सेकंड पेपर में एक बच्चे ने हमसे पूछा था कि इंडियन यानी कि भारतीय ग्रामीण सेवा किसे कहते हैं। तो आज मैं आ-, आप लोगों के सामने यही टॉपिक डिस्कस करूँगी, जो मैं पूरा आप लोग के सामने इसको बताऊँगी। ये आपके थर्ड, ओ, सॉरी, सेकंड पेपर में पूछा जाता है प्रसार शिक्षा, शिक्षा में कि भारतीय ग्रामीण सेवा किसे कहते हैं, इंडियन village service किसे कहा जाता है। तो ठीक है, देखिए इसकी शुरुआत सन अट्ठा-, अ, उन्नीस सौ आठ में हुआ था और किया किसने था, तो बी एन गीता नामक एक भारतीय व्यापारी ने किया था, जो कि अमेरिका में थे। ठीक है, किसने किया था, तो बी एन, किसने किया था, बी एन गीता ने किया था। ठीक है, अमेरिका में ये रहते थे। वहाँ पे जो था, वहाँ पे ग्रामीण कल्याण की अनेक योजनाएँ क्या किया जाता था कि वहाँ पे जो है ग्राम, ग्राम, जो ग्राम था उसके लिए अनेक ऐसी योजनाएँ ग्रामीण जीवन को की विकास के लिए चलाया जाता था। ठीक है, जो कि कहाँ पे चलाया जाता था, मेथोडिस्ट तथा प्रे, प्रेस्बिटेरियन नामक गिरजाघरों में ये चलाया जाता था। ठीक है, अमेरिका में चलाया जाता था। और जो कि आपके बी कौन थे, आपके जो प्रोफेसर बी एन, अ, गीता थे, ये वहाँ पे थे। तो इनको क्या लगा, इसके माध्यम से ये चलाया जाता था। ठीक, इन कार्यक्रमों, इन कार्यक्रमों के, इन कार्यक्रमों के, अ, तथा ये था नहीं रहेगा, तथा लोगों की रुचि पूरे ग्रामीण जीवन के प्रति जागृत हो रही थी, यानी कि ग्रामीण को उत-, का उत्थान करने के लिए इनके दिमाग में ये भावनाएँ आ रही थी। ठीक, तो श्री आपके श्री गुप्ता जो थे, इन्होंने इन कार्यक्रमों के लिए क्या किया, इन गतिविधियों और उपलब्धियों के अत्यंत प्रभावित हुए। आपके बी एन गुप्ता जो थे, ठीक है, बी एन गुप्ता जो थे, इससे क्या हुए, बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हुए। और क्या किया इन्होंने कि इसकी उपलब्धि और प्राप्ति को जो भी चीज़ें थी इनकी, इनको बहुत ही ज़्यादा प्रेरित किया क्या करने के लिए कि इस कार्यक्रम को भारत में भी चलाई जाए। ठीक, तो ये उन्होंने क्या किया, जो भारत में भी चलाई जाए, यानी कि योजनाएँ अपने देश भारत में ही चलाई जाए, ऐसा इन्होंने सोचा। किसने सोचा, आपके बी एन गुप्ता ने ऐसा सोचा। तो यहाँ पे इन्होंने जो मैथोडिस्ट और आपकी प्रेस्बिटेरियन जो गिरजाघर था, वहाँ पे जो अनेक संगठन हुए थे उनसे अनुरोध किए, यानी कि वहाँ के जो गिरजाघरों घरों के जो संगठन के थे उनसे अनुरोध किया कि ग्रामीण, अ, कल्याणकारी जो योजनाएं इसको भारत में चलाई जाए, इसको भारत में चलाई जाए, ऐसा आपके बी एन गुप्ता ने उन लोगों से क्या कहते हैं रिक्वेस्ट किया या अनुरोध किया। ठीक, देखिए उसके बाद ये आपके प्रेस्बिटेरियन के चर्च के जो तत्वावधान में भारतीय तथा विदेशी मिशनरियों के सहयोग से एक समिति बनाई गई और जिसकी बैठक आईटी क्रिश्चियन कॉलेज लखनऊ में किया गया। आईटी यानी कि इसकी बैठक कहाँ पे की गई, एक समिति जो बना उस मिशनरियों के बीच के सहयोग से जो एक समिति बनाई गई उसकी बैठक सबसे पहले आईटी क्रिश्चियन कॉलेज जो लखनऊ में है 1945 वर्ष में इसकी बैठक की गई, जिसमें कि इंडियन के लिए क्या किया गया, Indian village Indian village service नामक ग्रामीण विकास का अनुमोदन किया गया। ठीक है, यानी कि भारतीय इंडियन या ऐसे कहिए कि भारतीय जो है भारतीय ग्रामीण सेवा के लिए एक इन्होंने गठन किया। ठीक, आगे देखिए इसकी इंडियन village service के लक्ष्य क्या थे। ठीक है, तो इसके लक्ष्य कौन-कौन से थे। ठीक, तो ग्रामीण जीवन के प्रति ग्रामीणों में रुचि उत्पन्न करना इसका पहला लक्ष्य था। दूसरा लक्ष्य क्या था कि ग्रामीणों में जागरूकता पैदा करना, जिससे वे अपनी समस्याएं समझ सके। ठीक, वो अपने आप ही जागरूक हो सके, इनको इतना ज़्यादा जागरूक बना दिया जाए कि वो उनके सामने जो भी समस्याएं आती हैं उससे वो समझ सके और उसको हल कर सके। इसलिए इंडियन village service का वो किया गया, पहल किया गया। ठीक है, इसके बाद तीसरा पॉइंट आपका आता है लोगों को सचेत बनाना, ग्रामीण नेतृत्व का विकास करना तथा स्थानीय संगठनों को विकसित करना, इसका तीसरा लक्ष्य था। ठीक, देखिए फोर इसका लक्ष्य जो था ग्रामीण ग्रामीण विकास योजनाओं की संभावनाएं बढ़ाना। क्या था? ग्रामीण विकास योजनाओं की संभावना को बढ़ाना। उसके बाद पांचवा पॉइंट जो था इनका कि प्रदर्शन प्रशिक्षण द्वारा ग्रामीणों को शिक्षित करना भी इसका एक उद्देश्य बनाया गया कि इसका इंडियन village service या आ, क्या भारतीय ग्रामीण सेवा का एक लक्ष्य था। ठीक है, आगे देखिए सिक्स पॉइंट यानी इनका सिक्स जो उद्देश्य था वो था शहरों में रहने वाले ग्रामोत्थान कार्यक्रमों में योगदान देने हेतु प्रेरित करना, यानी कि जो शहर में रह रहे हैं ग्रामीण के लोगों को उनका उत्थान करने के लिए ऐसे कार्यक्रमों में अपना योगदान दें जो उनको प्रेरित करे। ठीक है, अगला पॉइंट इनका था कि जो है राजकीय स्तर पर चलाई जाने वाली ग्रामीण विकास योजनाओं में सहयोग प्रदान करना। ठीक है, ये इनका सात उद्देश्य था। किसका था? भारतीय ग्रामीण सेवा का या इंडियन village service का एक उद्देश्य था। सात उद्देश्य इन्होंने इस उद्देश्य से इस कार्यक्रम का गठन किया गया था। देखिए अब इसका जो होता है कार्यक्रम की गतिविधियां जो होती है, इंडियन village service का कार्यक्षेत्र उत्तर प्रदेश कार्य क्षेत्र जो था उत्तर प्रदेश रहा है। क्या था इसका सबसे ज़्यादा उद्देश्य कहाँ पे था, तो इंडियन village service का कार्यक्षेत्र उत्तर प्रदेश रहा, यानी इन्होंने कार्य सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में किया, जो कि बेस्टी टेरेनियन चर्च अमेरिका की ओर से इंडियन village service के कार्यक्रमों के क्रियान्वयन हेतु तो आर्थिक सहायता भी प्रदान की जाती थी। यानी कि आपकी जो अमेरिका की ये आपकी प्रेस्बिटेरियन चर्च जो था, वहाँ अमेरिका की तरफ से इसको ग्रामीण यानी कि जो आपके इंडियन में ये सर्विस चलाई गई थी, तो उसके उत्थान के लिए वो आर्थिक सहायता भी प्रदान करता था, यानी कि इनकम भी प्रदान करता था, ठीक है। और यह एक सफल कार्यक्रम सिद्ध हुआ, ठीक। इसका कहने का मतलब एक ये अच्छा कार्यक्रम भी सिद्ध हुआ कि इसमें लोगों को लाभ भी प्राप्त हुआ, ठीक। देखिए इसके अंतर्गत जो है, इसके अंतर्गत जो इसके अंतर्गत व्यक्तिगत जो वार्तालाप तथा सामूहिक बातचीत पर बल दिया गया और लोगों को आत्म आत्मविश्वास तथा विकास, ठीक है, आत्म विकास तथा ग्रामीण विकास के प्रति जाग, जागृति पैदा की गई, जिसके निमित्त क्या हुआ, कार्यकर्ता गांव में रहने लगे, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए क्या हुआ कि जो कार्यकर्ताओं के गांव में रहने का प्रभाव लोगों पर पड़ा और वह कार्यक्रम के प्रति भी आस्थावान हुए और लोगों का भी, लोगों का किसी संस्था की ओर से सार्थक देखना नहीं पड़ता था, वरन कार्यकर्ता के माध्यम से ही उन्हें सभी प्रकार की सहायता प्राप्त हो जाती थी। कार्यकर्ता लोगों को उनकी आवश्यकताओं के प्रति सचेत करते और लोगों को क्या करते थे, उनके ही कार्यों के प्रति वो लोग उसको सचेत, जो आपके Indian service, Indian village service था, उसके जो कार्यकर्ता होते थे वो खुद ग्रामीण में रहते थे और अपना कार्य करते थे, तो लोग क्या होता था, उनसे प्रेरित होते थे और प्रेरित होकर वो स्वयं उसकी, उस संस्था की ओर बढ़ते थे और उसमें अपना सहयोग देते थे, उससे लाभ प्राप्त करते थे। तो ये सारी बातें आपकी आ जाती। देखिए इसके, उसके बाद ये लोग क्या करते थे, जो भी आवश्यकताओं के प्रति सचेत करते थे और लोगों को उनके हल ढूंढने के लिए भी प्रेरित करते थे, सहायता भी करते थे। कालांतर में क्या हुआ, लोगों को जागरूक हो गए और अपनी समस्याओं के प्रति सचेत हो गए, उनके हल ढूंढने में सचेत हो गए, ठीक। तो पहला उद्देश्य तो इनका पूरा हो गया कि उनकी जो भी समस्याएं थी ये लोग क्या किए, धीरे धीरे उससे सचेत भी हो गए, उन समस्याओं को पूर्ण भी करने लगे, ठीक है, ठीक। उसके बाद आपका आता है, देखिए लोग सचेत होकर जागरूक हो गए और अपनी समस्याओं का क्या करने लगे, के प्रति सचेत होकर अब उसके हल भी ढूंढने लगे। देखिए अब आगे देखिए इंडियन सर्विस जो village service था उसके माध्यम से क्या करने लगी, ग्रामीण नेतृत्व का भी विकास हो गया तथा स्थानीय जो थे स्थानीय संगठनों की स्थापना हुई, ठीक। उसी के साथ स्थानीय कुछ ऐसे संगठनों का स्थापना हुआ जो कार्यक्रम में प्रदर्शन एवं प्रशिक्षण पर बल दिया जाता था, यानी कि ऐसे संगठन किए गए जो अपने कार्य को प्रशिक्षण द्वारा लोगों को सिखाते थे और प्रदर्शन द्वारा उसे दिखाते थे कि ये लाभ होगा। इस तरह से इन्होंने कार्य को संपन्न किया। फिर जो लोग इस पे विश्वास में जीतने में, विश्वास जीतने में सहायक होता, यानी कि जो कार्यकर्ता होते थे अपने प्रदर्शन, अपने प्रशिक्षण को दिखाते थे और जो उसमें लोगों को मन मोह लेते थे, यानी कि उनको हेल्प, उनके ऊपर विश्वास करने लगते थे लोग, तो ये क्या करते थे क्योंकि ग्रामीण में इसका स्वभाव भी महत्वपूर्ण पक्ष होता था। ठीक है, देखिए आँखिन देखी यानी आँखों देखी जो चीज़ें होती हैं प्रदर्शनी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अभी आप लोग को पता होगा कि आँखों से देखी हुई चीज़ हमें बहुत ही अच्छी लगती है और हम तुरंत उसको सीख लेते हैं। उसी तरह प्रदर्शनियों द्वारा लोगों को दिखाया जाता था और उसको उससे लाभान्वित कराया जाता था। साथ ही उनके लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाती थी कि अगर कोई चीज़ कार्य कर रहे हैं किसी भी चीज़ को, यानी जो भी चीज़ें होती थी उसको बना के उनको दिखाया जाता था, वो देखते थे, उनको प्रशिक्षण दिया जाता था, फिर वो अपनी कार्य खुद करते थे। इसके अतिरिक्त जो था इंडियन village service के अंतर्गत क्या होता था, दृश्य श्रव्य साधनों का प्रयोग होता था, यानी कि देखने यानी टीवी की बात देखा जाए या करके दिखाया जाए खुद सामने आ, आ, क्या होता है दृश्य श्रव्य का मतलब कि देखना भी आपको दिखाई भी दे प्लस सुनाई भी दे, ठीक, जैसे इस समय आप लोग पढ़ रहे हो। दोनों का साध दोनों साधनों का प्रयोग किया गया। ग्रामीणों को भ्रमण पर ले जाया जाता था, नाटक, अभिनेत्री आदि होते थे और लोगों के लिए पुस्तकों, पत्रिकाओं इत्यादि की व्यवस्था की जाती थी। इसके अतिरिक्त क्या होता था कि स्वास्थ्य कार्यक्रम, गृह प्रबंध, कुटीर उद्योगों का विकास, परिवार नियोजन, जनसंख्या, शिक्षा, मनोरंजन इत्यादि का भी इस कार्यक्रम में सम्मिलित किया जाता था। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये ग्रामीण विकास जो है कार्य करता था कि क्या करता था, पहले की प्रदर्शनियाँ करता था, उनको दिखाता खुद उसके जो आपके village इंडियन village service के जो लोग होते थे वो खुद कार्य करते थे और ग्रामीण लोगों को दिखाते थे, जिससे वो प्रोत्साहन होते थे, उनको प्रदर्शनियों द्वारा उनको शिक्षा प्रदान किया जाता था, उनका सहयोग लिया जाता। तो ये सारे कार्यक्रम, इसकी कार्यविधियाँ इस तरह से आपकी थी। अब देखिए कार्यक्रम की त्रुटियाँ यानी कि कुछ कमियाँ भी इस कार्यक्रम में थी जो इस प्रकार से हैं। देखिए जो ईसाई मिशनरियों द्वारा संचालित अन्य जो कार्यक्रम की तरह इंडियन village service को भी धार्मिक पूर्वाग्रह का सामना करना पड़ा। यानी कि सबसे बड़ी त्रुटि क्या हुई कि जब इसमें लोग क्रिश्चियन लोग ही थे जो कि अमेरिका के आप लोगों ने पढ़ा ही, तो अमेरिका से आए हुए लोगों से ही काम लिया गया, तो इसमें जो आपके मिशनरी इनके द्वारा जो संचालित होता था कार्यक्रम, तो इनको क्या होता था कि लोग उस धर्म की तरफ बढ़ने लगे थे। ठीक, आगे जो है कार्यक्रम की बागडोर विदेशियों के हाथों में होने के कारण भी उच्च वर्गीय भारतीयों का सहयोग खुले रूप में प्राप्त नहीं हो सका। ठीक है, उसके बाद इसका एक कमी ये भी था कि ग्रामीण की श्रद्धा भले ही कार्यक्रम के प्रति थी, किंतु अन्य लोगों की सहायता के अभाव में कार्यक्रम पूरी तरह सफल नहीं हो पाया। इसके अतिरिक्त शिक्षा का भरपूर भरपूर प्रचार होने जो है प्रचार नहीं होने के कारण भी अनेक साधनों तथा जैसे पुस्तिकाएं हो गई, पत्रिकाएं, ये जो दिए जाते थे उससे उन्हें लाभ नहीं प्राप्त हो पाया, ठीक है। यानी कि ज्ञान का जब अभाव था तो इन सब चीज़ों का उनके लिए कोई उपयोग नहीं था, इसलिए उनको लाभ नहीं मिला। तो ये इसकी त्रुटियां थी और आप आपके सामने मैंने इंडियन village service को आपके सामने रख दिया। तो इसकी स्थापना सबसे पहले जो हुआ 1908 में हुआ और इसकी बैठक जो है आपकी 1945 वर्ष में हुआ था। ये मेरे TGT PGT बच्चों के लिए भी है। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसे भी कैसे लगी। आगे फिर हम मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ आपके सिलेबस आ, मेरे अगर आप B A third year final year के बच्चे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पे पूरा सिलेबस मिलेगा, चाहे वो B A first year, B A second year या बी ए फाइनल ईयर के बच्चे हों, उनको यहाँ पे मैं पूरा सिलेबस कवर कराऊंगी, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक करना पड़ेगा ताकि मेरी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, ठीक है। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।